दोस्तों नुभशकार स्वागत है आप सभी का आप भी के चैनल उशा की किरन में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक सांदार एश्यूवी ग्राउन्ड विटारा के बारे में और इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम इसके बारे में पूरी डीटेल इंफॉर्मेशन दें दिखाएंगे उमीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा तो दोस्तों आप हमेरे सामने देख सकते हैं यह है सेकंड टॉप मॉडल जो की जेटा प्लस के नाम से आता है और नेक्सा के आउटलेट मारूती के जितने भी हैं वहाँ पर यह गाड़िया अवेलेबल होती हैं और कीमतों की अगर हम बात करें दोस्तों तो कीमत है काफी महंगी है जिसके बारे में हम आपको आगे बताई देंगे सामने की अगर हम फ्रंट लुक की बात करते हैं सबसे पहले तो आपको दिखाएंगे कि मारूती सुजगी का बड़ा लोगों आपको यहाँ पर की गई है तो दोस्तों काफी बोल्ड लुक के साथ में है ग्रांड विटारा जैसा इसका नाम है वैसी ही यह गाड़ी है और सामने और साइड्स अगर हम देखते हैं दोस्तों तो आपको एक मतलब रोड प्रजेंस मिलती है कि आप एक गाड़ी चला रहे हैं काफी महंगी यह गाड़ी है काफी बड़े टायर दिये गए जो कि अलोई विल्स के साथ में है 17 इंची की टायर है अभी के बारे में आपको बताओं तो इस तरह कि आपको यहाँ पर जो है दो चाबिया मिलेंगी रिमोट की मिल जाती है आपको जिसके अंदर आपको यहाँ पर लॉक औ आप अपनी गाड़ी को किस तरह से चलाते हैं तो दोस्तो साइट से हमें गाड़ी कुछ इस तरह की दिखाई देगी जहाँ पर आपको काफी बड़े टायर है अलोई विल्स के साथ में जिनका रोड पर जैंस हमें काफी सांदार दिखाई देने वाला है और पीछे से अग गाड़ी के रियर प्रोफाइल के उपर काफी सुन्दर हमें दिखाई दे रही है और यहाँ पर आप देखते हैं एस लोगो है और यहीं पर नीचे की साइड में आपको इसका कैमरा मिलेगा यह आपको पूरी पूरी यहाँ पर ब्रेक लाइट देखने के लिए मिलती है ज यहाँ से कुछ आपको पूस बटन दिया गया है जिसको आप प्रेस करेंगे तो आप इजिली इसको खोल पाते हैं और यहाँ पर आपको काफी बड़ा जो है इसकंदर बूट स्पेस दिया गया कंपनी के द्वारा यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेप्रेशन प्लेट भी म आला कि आप चाहें तो इसकी जो पीछे वाली सीट है रियर वाली जो सीट है इनको आप होल्ड भी कर सकते हैं अगर आप कभी अकेले जा रहे हैं तो वहां पर आपका लगेज एरिया आप बढ़ा सकते हैं तो इसको करते हैं हम बन गाड़ी के अंदर दोस्तों आपको ओव सांदार मिलती है ओवराल इसका जो ग्रोश विकल वेट है वो है 1775 kg का और कर वेट है 1290 kg के आसपास का चलिए दोस्तों हम चलते हैं गाड़ी के अंदर और अंदर के जो फीचर्स है वो आपको मैं दिखा देता हूं सबसे पहले हम सुरुआत करेंगे इसके जो पीछे वाल पावर विंडो का स्विच है और यहां पर आपको मुजिक सिस्टम और एक लीटर पानी की बाटर रखने के लिए स्पेस दिया गया है सीट की अगर हम बात करें दोस्तों तो सीट काफी अच्छी है काफी कमफ़ड़िबल सीट है अच्छा थाई सबोर्ट मिलेगा आपको पर देखने के लिए और पीछे वाले पैसेंजर के लिए यहां पर आपको तीन-तीन हैडरस दिये गए जो कि एड़ेस्टिबल है एक आर्म रेस्ट भी प्रोवाइड किया गया है जिससे कि आप यहां पर कमफ़ड़िबली अपनी लंबी डिस्टेंस की यात्रा को कम्प्ल ट्राइवर के इंट्री की अगर हम बात करें दोस्तों तो यहां पर आपको मिल जाता है इसके अंदर रिक्वेस्ट सेंसर आप अपनी डोर को इजिली ओपन कर पाते हैं कुछ इस तरह से और गाड़ी का अंदर का व्यू देखो दोस्तों आप जो है कितना स्पेस मिल रहा ह और यहां पर भी आपको पानी बैटल रखने के लिए स्पेस है, डॉकिमेंट होल्डर है या आपको इसके अंदर जो है लेधर फनिस यहां पर भी दिया है तो दोस्तों गाड़ी काफी लगजरी है और मैं उमीद करता हूं इस तरह की गाड़ी मेरे ख्याल से हर कोई लेना और यहां पर जो डाइवर की शीट है इसको आप आगे-पीछे और रिक्लाइन एड़ेस्ट कर सकते हैं तो और दोस्तों काफी अच्छा-खासा इस पीस मिलता है अमें गाड़ी चलाने के लिए और दोस्तों जेटा प्लस वेरियन के अंदर आपको यहां पर यहां इसके इ की तो आपको मैं बताना चाहूंगा दोस्तों यहां पर यह जो इस्टेरिंग काफी सांदार है और काफी सॉफ्ट है एलेक्ट्रिकली पाउर असिस्टेड आपको इसकंदर इस्टेरिंग दिया गया है जिसको उपर आपको मुल्टी मीडिया के तुमाम सारे कंट्रोल्स देखने के लिए मिलते हैं आप अपने फॉन को पिक कर सकते हैं अपको डौब कर सकते हैं वोइस असिस्टेंस है वोगला बटन है यहीं पर आपका हौरन है ंपको प्लास कर सकते हैं अब दोस्तों हमारे पास में जोrauen आपको यहां इसको start करने का निरालाई अंदाज होता है हम अपने brake pedal को यहाँ पर कुछ इस तरह से press करेंगे और हमारे push button को हम यहाँ पर कुछ इस तरह से press कर देते हैं तो आप देख सकते हैं काफी easily गाड़ी हमारी start हो जाती है और जैसे ही गाड़ी start होती है तो यहाँ पर आपको मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों इसके अंदर जो है काफी खूबसर डिस्प्ले निकल करके आता है जिसके उपर आपको तमाम सारी चीजें यहाँ पर सो होती रहती है कलरफुल डिस्प्ले के अंदर जैसे कि आपको EV है तो EV की यहाँ पर आपको information सो हो रही है कौन से mode में आपकी गाड़ी चल रही है eco mode है कौन सा mode है वो यहाँ पर आपको सो होता है eco power और यहाँ पर आपको इस तरह के mode मिलते हैं डोर आपका यह वाला हमारा open किया हुआ है तो डोर opening यहाँ पर आपको warning भी सो हो रही है average fuel economy भी आपको सो हो रही है distance to empty है और इसके अंदर तमाम सारी चीजें जो कि यहाँ पर आपको सो होती रहती है वो आप देख सकते हैं इस side में आपका engine temperature है fuel gauge है इस side में बीच में आपको इसका speedometer है और तमाम सारी information आपको यहाँ पर मिल जाती है बीच में आपको मिलता है इसके अंदर काफी बड़ा एक touch screen जो की android auto apple car play इन चीजों को support करता है जिसके अंदर अगर हम इसको play करके आपको दिखा है यहाँ पर तो आप देख सकते हैं यह तमाम सारी चीज़ें आप यहाँ पर access कर सकते हैं connect कर सकते हैं इसके अंदर अपने radio है Bluetooth है और GPS वगरा है और तमाम सारी warning informations भी जो है वो आपको यहाँ पर so होती रहती है setting वगरा का button है radio FM वगरा है तमाम सारी चीज़ें है AC काफी powerful है automatic climate control AC आपको यहाँ पर दिया गया है जेटा plus variant के अंदर और यह जो है आपका यहाँ पर इसका CVT यानि कि automatic transmission का gear shift lever है जिसके अंदर आपको reverse, neutral and drive mode इस तरह के कुछ mode मिलते हैं जैसे ही आप highway वगरा पर चलते है तो यह automatically consider करके गाड़ी अपने आप रन हो जाती है, electric और petrol के साथ में आपकी गाड़ी यहाँ पर रन होती है, यहाँ पर इसके अंदर आपको cup holder वगरा दिये हैं और यहाँ पर आपको इसके अंदर जो है एक armrest भी दिया है जिसके अंदर आपको यहाँ पर कुछ storage capacity दी लगते हैं और यहाँ पर यह बटन भी है, यह मिरक्याल से SOS इसके अंदर मिलता है आपको यहाँ पर, SOS feature मिल जाता है और मैं ऊपर के बारे में आपको जानकारी देता हूं, यहाँ पर इसके अंदर आपको light मिलेगी यह यहाँ पर यह बटन है एक, जिसके माध्यम से आप लगजरी गाड़ियों के अंदर आपको इस तरह कि यह सब features मिलते हैं, तो यह feature आपको यहाँ पर मिली जाते हैं, अलागि यह पीछे तक और चला जाएगा लेकिन हम इसको पूरा नहीं खोलेंगे, इसको कर देते हैं, हम बन, और यहाँ पर दोस्तों इसके अंदर आपको sun इसका नाम है, वैसा ही इसका काम है, इंजन काफी silent है, गाड़ी चलाते समय हमें पता भी नहीं चलता है, कि गाड़ी हमारी चल रही है, तो दोस्तों उमीद करता हूँ आपको हमारी तमाम सारी जानकरियां जो हैं वो अच्छी लग रही होंगी, और यह आप देख सकते हैं स्टेरिंग भी कितना सॉफ्ट है, गाड़ी चलाने के दोरान, और AC भी काफी powerful है, टच स्क्रीन के अंदर आप जो है, तमाम सारी information को यहां पर देख सकते हैं, बैटरी सोबरेट हो रही है, तो हमारी यह बैटरी कितना बची है, वो भी सो हो रहा है, और बैटरी run हो रही है इस समय पर बैटरी कंजूम हो रही है, वो भी हमें यहां पर सो हो रहा है, गाड़ी के अंदर दोस्तों, गर हम सेफटी की बात करना, तो आपको इसके अंदर 6 airbag जो है, दिये गए हैं गाड़ी के अंदर, आगे के दोनों साइड में आपको airbag मिलेंगे, कर्टेन बगरा प BH6 technology के साथ में आएगा, 1.5 लीटर का यह एंजन है, जो की 122 नम का टॉर्क जनरेट करेगा और 91.18 BHP की इस से आपको पावर यहां पर मिल जाती है, दोस्तों इस गाड़ी के जो एंजन है, इसके अंदर आपको पर सिलिंडर आपको यहां पर 4-Volt टेकनोलोजी का इस्तेमा और यहां पर देख सकते हैं, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ, Grand Vitara के इस वीडियो के बादियम से आपको काफी सारी जानकारियां यहां पर मिल गई होगी, सामने की साइड में आप देख सकते हैं, काफी खुबसूरत आपको यहां पर हेडलाइट वगरा दिये गए है नीचे की साइड में आपको प्रोजेक्टर हेडलेंप में लेंगे और उपर की साइड में आपको इसकंदर DRL और LED के साथ में आने वाले इंडिकेटर वगरा यहां पर प्रोवाइट किये गए हैं, कीमत होगी अगर हम बात करें दोस्तों तो 20,85,000 रुपे के आसपास इसक अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाए तो इसको लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों में पहली बार हमारे चनल पर आये हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें फिर मिलेंगे किसी अन्य वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत